कैसे हो आप? I hope आप वेल एंड गुड होंगे। jaimaataro में आपका स्वागत है। jaimaataro आपका अपना taro. गाइस, jaimaataro की जनरल रीडिंग का टॉपिक है, क्या टॉपिक है इस सॉन्ग में है? सतगुरु मैं तेरी पतंग, बाबा मैं तेरी पतंग, हवा विच उड़दी जावांगी, हवा विच उड़दी जावांगी, बाबा डोर हथों छड्डी ना मैं कट्टी जावांगी, बाबा डोर हथों छड्डी ना मैं लुट्टी जावांगी, कि सतगुरु मैं तेरी पतंग। जी हाँ, आज की रीडिंग में है साईं बाबा जी के दिव्य संदेश। जैसा ही आज वीरवार है और हर बृहस्पतिवार मैं साईं बाबा जी के दिव्य संदेश डालती हूँ। आप जिस भी divine को मानते हैं, माता रानी, वाहे गुरु, जीसस, किसी को भी मानते हैं, आप उनको सोच के इस संदेश को देख सकते हैं। और ये जो रीडिंग होती है ये हर कोई देख सकता है, और जैसे कि ये कलेक्टिव और टाइमलेस है, अब जब जी चाहे आप इसको देख सकते हो, क्योंकि साईं बाबा जी के दिव्य संदेश पे हर एक का हक है। ये लव रीडिंग नहीं है कि जिसकी कोई प्रॉब्लम और सोल्यूशन है सिर्फ वही देखें। ये साईं बाबा जी के दिव्य संदेश है। साईं बाबा जी जहाँ हमारी लाइफ का जीने का रोज़ का स्टाइल है, जीते जी लाइफ में प्रॉब्लम्स है, अगर सबको हर कोई अपने आप को समझता है कि मैं सक्षम हूँ, पूर्ण हूँ, लेकिन जहाँ प्रॉब्लम्स की बात आती है तो सबसे पहले किसकी याद आती है? ईश्वर की, क्योंकि ईश्वर से बड़ा कोई नहीं है। साईं बाबा जी ने धरती पे आके अपना नाम कमाया, ऐसे कर्म करे जो आज तक उनको दुनिया याद करती है। इन्होंने बताया कि कर्मा इंसान के लिए कितना ज़रूरी है। अगर चाहते तो ये उस टाइम महलों में रह सकते थे, लेकिन अब इन्होंने अपना जो रहन सहन जो था अपना एक नॉर्मल और ऐसा रखा कि जिससे दुनिया को कोई सीख मिले। तो चलिए देखते हैं साईं बाबा जी क्या कहते हैं। ओम साईं राम। बाबा जी कह रहे हैं कि आपके अगर आपका बुरा वक्त, आप में से कुछ लोगों का बुरा वक्त चल रहा है और आपको कुछ समझ नहीं आ रही और वो बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, तो आपके कर्मा क्लींस हो रहे हैं। यानी कि ये जो टाइम आया हुआ है ये आपके कर्मा का फल है जो आपने कभी करे होंगे जिसका आपको अंदाज़ा नहीं, जाने अनजाने में। तो ये आपके जब कर्मा क्लींस हो जाएंगे तो आपके जो अच्छे दिन हैं फिर लौट आएंगे। इसलिए अगर सुख हंस के सहते हो, सुख का हंस के इंजॉय करते हो, तो दुख के लिए ज़्यादा रो मत। मुस्कुरा के इस टाइम को मुस्कुरा के समझो, मुस्कुरा के इस टाइम को स्पेंड करो, क्योंकि ये दिन अब ज़्यादा दिन नहीं रहेंगे। जैसे ही आपका कर्मा क्लींस होंगे, आपके पुराने दिन लौट आएंगे। ये एक लाइफ का, ये एक ज़िंदगी के हर एक के साथ है। ये जब कर्मा खराब होते हैं तो वो क्लींस करने पड़ते हैं। जो बैड लक जिसको बोलते हैं ना कि मेरा बैड लक था, वो यही है। ओम साई राम। ट्रस्ट, बाबा जी कह रहे हैं जिस भी divine पे भरोसा करते हो, चाहे कोई भी है, ओम साई राम, बाबा जी कहते हैं मेरे पे ट्रस्ट रखो। जब तक आपका मेरे पे ट्रस्ट रहेगा मैं आपका गलत नहीं होने दूंगा। जो आपके लिए सही होगा मैं वही करूंगा। जब ट्रस्ट होगा तो चीज़ें ऑटोमेटिकली सही होगी, क्योंकि ट्रस्ट पे ही सारे काम चलते हैं। जब इंसान की किसी से ट्रस्ट टूट जाता है तो हिम्मत टूट जाती है। तो मेरे पे ट्रस्ट रखो, मैं कभी आपका बुरा नहीं चाहूँगा। बाबा जी कह रहे हैं, ओम साई राम, बाबा जी कह रहे हैं कि जो चीज़ें आपको परेशान करती हैं उनको इग्नोर कर दो। जैसे ये थॉट है जो दिमाग में आते हैं, आपके चेहरे में सैड लेके, आपके चेहरे पे सैडनेस लेके आते हैं, उनको अपने दिमाग से रिलीज़ कर दो। जो आपका आसपास का माहौल है वो आपको परेशान करता है, उससे थोड़ा दूर हो जाओ। तो कहने का मतलब ये है, जो चीज़ें आपको परेशान करती हैं उनको इग्नोर करो, क्योंकि जो चीज़ें हमें परेशान करें वो हमारी हो ही नहीं सकती, चाहे वो थॉट हो, चाहे वो आसपास का माहौल हो। लेकिन जैसे ही आप पेन इग्नोर करोगे, आपका पेन जो है कम हो जाएगा।
ओम साई राम। बाबा जी कह रहे हैं जो लाइफ आप जी रहे हो, जिससे बेहद प्यार करते हो और हर वक्त इसी टेंशन में रहते हो, क्या होगा, फ्यूचर सिक्योर नहीं है, क्या होगा, फाइनेंस नहीं है, फ्यूचर में क्या होगा, फैमिली का क्या होगा। बड़े सवाल आते हैं ह्यूमन में कि क्या होगा फ्यूचर में। और जो ज़्यादा दुखी होता है, लो एनर्जी में होता है, वो अपना पास्ट को देख देख के अपना दुखी रहता है, रोता है कि पास्ट में ये हुआ था, पास्ट में ये हुआ। तो ये क्या है, ये सिर्फ एक मन की वो बातें हैं जिनका हमारी लाइफ में आने वाले टाइम का कुछ नहीं पता कि कैसा आएगा। फिर ठीक है, सही चलना, अपना सोचना, अपनी फैमिली का सोचना अच्छी बात है, अपने रिश्तों का सोचना, लेकिन इतना इतना मत सोचिए कि हर वक्त टेंशन लगा लीजिए, अपने आप को एंजाइटी का शिकार बना लीजिए, मेडिसिन का शिकार बना लीजिए। बड़े लोग होते हैं जो पास्ट का सोचते हैं और पास्ट के साथ जीते जाते हैं और अपना प्रेजेंट ख़राब करते हैं। मान लीजिए कोई 2 साल एंजाइटी, डिप्रेशन, किसी भी प्रॉब्लम से रहा तो क्या हुआ, उसने पास्ट का सोचा, उसे वो डिसीज़ लगी, तो 2 साल उसने क्या करे, अपने रफ करे। तो इसलिए ना पास्ट का सोचें ना फ्यूचर का सोचें, लाइफ जो है लाइफ अपनी प्रेजेंट में जिए। जो आज है वो आज है। वो गाना है ना, हर पल यहाँ खुल के जियो। हाँ, तो इसीलिए बाबा जी कह रहे हैं प्रेजेंट में जियो। जब आप प्रेजेंट में अच्छे कर्म करोगे, अच्छा सोचोगे, अच्छा बोलोगे और अच्छे तरीके से जियोगे, तो पास्ट का तो पता नहीं, फ्यूचर आपका अपने आप सिक्योर हो जाता है। जो कर्म हम करते हैं, हमारे फैमिली मेम्बर, हमारे बच्चे वही सीखते हैं, आगे अपने आप वो समझदार होते हैं और अपनी लाइफ जीना सीख जाते हैं। ओम साई राम। Do not जज। बाबा जी कहते हैं किसी को मत जज करो। खाली दिमाग होता है वो हर एक किसी को जज करता है, तो इसलिए अपने आप को बिजी रखो और किसी को जज मत करो, चाहे वो इंसान है, अपना है, चाहे कोई दूर का है। जब हम किसी को जज करते हैं तो हमारे कर्मा जो है ख़राब होते हैं। मान लीजिए जनरली तौर पे जैसे आप वो कहते हैं वो है ना जो वो अच्छा नहीं है, वो ना चोरी करता है, वो बिजनेस नहीं करता, बिजनेस में हेरा फेरी करता है, वो उसका कर्म है, उसके साथ रहने दीजिए जो वो करता है। अगर वो अपने काम में गड़बड़ी करता है, सामने वालों को धोखा देता है, तो वो उसका कर्म है, वो उसने अपने आप अपने उसके भी कर्मा क्लींस करने पड़ेंगे। लेकिन आप बोल के अपने जज मत करो, क्योंकि आप अपने कर्मा बढ़ाते हो, बैड कर्मा बढ़ाते हो। कहते हैं ना, अच्छा बोलो, अच्छा सोचो, अच्छा कहो, तो इस पे अच्छा कहो वाली बात आती है। आप अच्छा कहो, अगर किसी को बुरा नहीं कह सकते, अच्छा नहीं कह सकते तो बुरा भी मत कहो। वो सामने वाले के कर्म है कि वो कैसे कर्मा कर रहा है और उसको कैसा वो मिलना है। मास्टर will, ओम साई राम। बाबा जी कह रहे हैं जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है, प्रेजेंट में या पास्ट में जो भी हुआ है, वो divine की वजह से हुआ है, divine के हुक्म से हुआ है। जिस भी ईश्वर को मानते हो उसके हुक्म से हुआ है। शायद divine आपको सिखा रहा है, कुछ बता रहा है और आप वो लेसन सीख नहीं पा रहे। वो आपको सेल्फ डिपेंड बनाना चाहता है, आपको कुछ सिखाना चाहता है, आपको कुछ ऐसी बातें सिखाना चाहता है जो आज तक आप समझ नहीं पाए। तो जो divine की वजह से हो रहा है तो उसको अगर ख़राब टाइम भी है, हंस के इसको बिताओ, हंस के इसका उपयोग करो, क्योंकि divine हमारा कभी गलत नहीं सोच सकता और divine हमारे लिए अच्छा सोचता है। हो सकता है इसके बाद जो वक्त आए हमारा इतना बेटर आए जिसका हमने कभी सोचा भी ना हो। ओम साई राम। अगर आप लाइफ में परेशान हैं अपने फाइनेंस को लेके, आप में से कुछ लोग होंगे जो अपने फाइनेंस को लेके बेहद परेशान होंगे, सोच रहे होंगे कि फाइनेंस बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। कुछ तो ये भी सोच रहे होंगे कि कोविड आ गया है, चला गया है, कम हो गया है, लेकिन हालात वैसे के वैसे हैं। तो आपकी लाइफ में अबेंडेंस आने वाली है, यानी कि आपके फाइनेंस के रास्ते खुलने वाले हैं। चाहे वो आपका कोई अपना बिजनेस हो, चाहे कोई जॉब हो, चाहे किसी के साथ पार्टनरशिप हो, कुछ भी आपको मिल सकता है। इसलिए अब आपके अबेंडेंस के, जो अबेंडेंस का पैसे का फाइनेंस की वजह से परेशान है, फाइनेंस को ढूंढ रहे हैं, अब उनके रास्ते खुलने वाले हैं। बट आपके कर्मा अच्छे होने चाहिए। बिजनेस में कोई भी काम कीजिए, एक अपनी मेहनत का फल लीजिए। थोड़ा बहुत हो सके तो चैरिटी कीजिए, उससे काम बिजनेस को, काम को बहुत बढ़ावा मिलता है।
ओम साई राम। बाबा जी कह रहे हैं मेरे पे ट्रस्ट एंड फेथ रखो। जब आप अपने divine पे ट्रस्ट एंड फेथ रखते हैं तो divine हमेशा हर पल आपके साथ रहता है। कई बार क्या होता है कि इंसान, हम लोग इतने परेशान हो जाते हैं कि ईश्वर से भी भरोसा उठ जाता है कि नहीं उधर नहीं, वहाँ जाके देखते हैं, वहाँ जाके देखते शायद मन्नत पूरी हो जाए। तो ईश्वर से भरोसा उठ, उसका मतलब ये नहीं कि अगर एक ईश्वर का द्वार छोड़ के दूसरे में जा रहे हो तो वो आप सही हो, सही यानी कि आपका विश्वास उठ रहा है। ईश्वर एक है, आपका विश्वास उठ रहा है। तो साईं राम कह रहे हैं कि मेरे पे, अपने divine पे विश्वास बना के रखिए, ट्रस्ट एंड फेथ रखिए, हर जगह मुझे ही पाओगे और अपनी परेशानियां सब भूल जाइए। ओम साई राम। बाबा जी कह रहे हैं जिंदगी जीने के लिए है। जिंदगी में अच्छा भी होता है, लाइफ में बुरा भी होता है। जो चेंज है, चेंज पर प्रकृति का नियम है। कोई भी चीज़ सदाबहार और एक जैसी नहीं रहती। जब अच्छे दिन आते हैं तो हर इंसान सबको भूल जाता है, अपने सुखों में व्यस्त हो जाता है, और जब ख़राब टाइम आता है तो सबको पता चल जाता है उसको क्यों नहीं झेलता अपने ऊपर। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप सोचो कि हमारे पास हमेशा खुशियाँ रहें, सुख रहे, पैसा रहे, बिजनेस रहे, रिश्ते रहे, तो एक जैसा समय कभी नहीं रहता, सब कुछ एक जैसा नहीं रहता। इसलिए ये प्रकृति का नियम है, सब चीज़ें आपको झेलनी है अगर इस धरती पे आए हो। कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं रहती, चाहे वो इंसान हो, चाहे पेड़ पौधे हो, चाहे इंसान का लाइफस्टाइल हो, चाहे अबेंडेंस हो और चाहे रिश्ते हो। ना तो वो परमानेंट रहते हैं, ना वो एक जैसे रहते हैं। आपको पता है फैमिली में भी झड़प होती है, जितना मर्जी प्यार हो, क्योंकि एक जैसा कभी भी कुछ नहीं रहता। ओम साई राम।
Serving the needy. बाबा जी कह रहे हैं अगर हो सके तो आप ज़रूरतमंदों की, जैसे आपको कुछ सवालों के जवाब नहीं मिल रहे और आपका टाइम जो है ख़राब चल रहा है रिश्तों को लेके, तो हो सके तो आप ज़रूरतमंदों की मदद कीजिए, हेल्प कीजिए, यानी कि चैरिटी कीजिए। ब्लाइंड स्कूल में जहाँ ब्लाइंड के वो होते हैं, अगर किसी के रास्तों में ब्लॉकेज हैं, आपको लगता है रास्ते बंद हुए हुए हैं, चाहे रिश्ते हो चाहे बिजनेस, तो आप ऐसे कीजिए, जहाँ ब्लाइंड का हॉस्टल होते हैं वहाँ पे दान कीजिए, वहाँ बहुत जल्दी रास्ते खुलते हैं। कोई मेडिसिन की किसी को ज़रूरत है, खाने की ज़रूरत है, कपड़ों की ज़रूरत है, तो आप उनमें चैरिटी कीजिए, दान कीजिए, आपके रास्ते खुलने शुरू हो जाएंगे। ओम साई राम। अगर आप किसी चीज़ को लेके बार बार परेशान होते हो तो आपको बता दें, बाबा जी कह रहे हैं आपको रिज़ल्ट, आप किसी के साथ अच्छा कर रहे हो, रिज़ल्ट ख़राब मिल रहा है, बार बार एक ही चीज़ आपके साथ रिपीट हो रही है, तो divine आपको बाबा जी कह रहे हैं सिखा रहे हैं, लेसन सिखा रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान लीजिए आप किसी इंसान के साथ अच्छा करते हो, वो क्या करता है आपके साथ बुरा करता है, बिजनेस में धोखा देता है, रिश्तों में धोखा दे रहा है, आप फिर सेकंड टाइम आता है, फिर आप ऐसे करते हो, फिर आपको आगे से ट्रस्ट नहीं मिलता, फिर धोखा मिलता है। तो divine आपको सिखा रहा है कि इतना अच्छा मत बनो कि सामने वाले को एक चीज़ों को प्रैक्टिकल लेके चलो। ज़्यादा अच्छे हो, सामने वाला चीट कर रहा है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी अच्छाई जो है हर किसी को बाए। एक अपनी चीज़ें हैं, रिश्ते हैं, बिजनेस है, उनको बैलेंस में लेके चलिए। आजकल के टाइम में इतना भी बहुत अच्छा है, यही अच्छाई बहुत है, किसी का बुरा मत करो। तो इसलिए divine कह रहा है कि वो आपको लेसन मिल रहा है कि अपनी उन चीज़ों, जिस चीज़ों की वजह से आपके आगे रिश्ते ख़राब होते हैं, आपका फाइनेंस ख़राब होता है, तो थोड़ा बैलेंस बना के चलिए, नहीं तो बार बार आपके साथ यही चीज़ें रिपीट होंगी। लर्निंग का लेसन है ये आपके लिए। तो ये चीज़ें मुझे लगता है बहुत जो अच्छे लोग होते हैं, बहुत होते हैं, पहले किसी के साथ अच्छा करते हैं, जब उनको नहीं अच्छा से मिलता रिप्लाई तो वो दुखी होते हैं। तो इससे अच्छा अपने आप को बैलेंस कीजिए, थोड़ा सा अपने आप को प्रैक्टिकल बनाइए, चीज़ों को बैलेंस बनाइए, लेकिन किसी पे इतना विश्वास मत कीजिए कि सब कुछ अगले को सौंप दिया।
क्योंकि जहाँ भरोसा होता है वहीं टूटता है। Cut, clear, cancel. Om Sai Ram. Baba ji कह रहे हैं उन चीज़ों को क्लियर कर दो, कट कर दो जो आपके पास्ट में आप पास्ट के थॉट है। जैसे आपको पास्ट के थॉटों से परेशानी होती है तो उन चीज़ों को कट, क्लियर, कैंसिल कर दो। यानी कि जो चीज़ें आपकी मेमोरी में स्टॉक है वो हमेशा आपको पेन देगी, जो बुरी चीज़ें हैं वो हमेशा आपको पेन देगी। तो आपको उन चीज़ों को कट, क्लियर, कैंसिल करना होगा, तभी आपके एक हेल्दी ब्रेन होगा और आपकी आगे हेल्दी लाइफ होगी। लास्ट कार्ड निकालने जा रही हूँ, देखते हैं ओम साई राम जी कैसा निकालते हैं। देखिए लास्ट कार्ड कितना बढ़िया निकला है। बाबा जी कह रहे हैं आप अकेले नहीं हो, मैं हमेशा आपके साथ हूँ, हर सिचुएशन में आपके साथ हूँ, हर बुरे वक्त में आपके साथ हूँ, आप अकेले नहीं हो। बस मेरा साथ आप ना छोड़ो, आपका साथ मैं नहीं छोड़ूंगा। जब भी मुझे बुलाओगे, किसी सिचुएशन में याद करोगे, हमेशा आपकी हेल्प करूँगा, चाहे वो किसी अच्छे इंसान के रूप में दर्द आके और चाहे कैसे भी। कभी कभी इंसान कहता है कि वो मैं बहुत परेशानी में था, तो क्या है, सामने वाला एक इंसान आया, उसने मेरी कितनी हेल्प करी, मैं भूल ही गया कि मैं इतनी परेशानी में था। तो बाबा जी वही कहते हैं कि आपके हर बुरे समय में मैं आपके साथ हूँ, आप अकेले नहीं हो। चाहे किसी इंसान की हेल्प में आऊँ तो समझ लेना कि बाबा जी ने आपकी हेल्प की है। क्योंकि गाइज आप कई बार देखते होंगे, आप लोगों की लाइफ में भी होता होगा, किसी वक्त आप बाहर जाते हैं, आप किसी ऐसी परेशानी में पड़ जाते हैं कि आप सोच नहीं सकते कि कैसे निकलूँगा। तो कोई एक ऐसा अच्छा पर्सन आता है जो आपको ही वो प्रॉब्लम सोल्व करता है। तो वो क्या होता है, वो भी divine ने ही बंदा इंसान भेजा होता है। divine को पता चल जाता है कि आप परेशान हो। तो चलिए ये थे साईं राम जी के दिव्य संदेश। 2-3 taro रीडिंग है तो कुछ कार्ड हम taro का भी निकाल लेते हैं, ताकि ये एडवाइस मैं आपको अपनी तरफ से दूंगी taro की।
आप लोग बहुत परेशान हो, चाहे वो बिजनेस है, कैरियर है, फाइनेंस है या रिलेशनशिप है। आपने हमेशा सबका अच्छा किया है। आप में से कुछ लोग हैं हमेशा अच्छाई का साथ नहीं छोड़ते, लेकिन आपके साथ क्या होता है कि आपका अब ये हाल है कि आप खुद अकेले पड़ गए, आपका साथ देने वाला कोई नहीं। तो अगर आपने सबका अच्छा किया है तो आप एक अच्छे इंसान हो और इससे पता चलता है कि आप अब बुद्धिमान भी पूरे हो। जो दिमाग आपने लोगों पे लगा के सामने वालों की प्रॉब्लम सोल्व करी है, इस एनर्जी से निकलिए और अपनी प्रॉब्लम खुद सोल्व कीजिए, क्योंकि आप में कोई कमी नहीं है। इस वक्त सिर्फ आपने हिम्मत छोड़ दी है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो दुखी मत होइए, अपने आप को इस एनर्जी से निकालिए और अपनी चीज़ें खुद सुलझाइए। आपका दिल बहुत प्यारा है, भले ही आप किसी का इंतज़ार कर रहे हो, लेकिन आप दिल के बहुत अच्छे हो, सामने वाले को सपोर्ट करने वाले इंसान हो, हर सिचुएशन में ढलने वाले इंसान हो। अगर आपके दिल की बात करें तो आपका जैसा दिल किसी किसी का होता है, क्योंकि सामने वाले को सपोर्ट करना साफ मन से, प्योर मन से, ट्रस्ट मन से बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन अगर किसी का इंतज़ार कर रहे हो तो वो इंतज़ार अब ज़्यादा दूर नहीं, ईश्वर आपकी ज़रूर सुनेगा। बिंगो गाइस, मैरिज का कार्ड आया है। आप लोगों को लगता है काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे हो शादी का, आपकी चीज़ें जो है पोस्टपोन हो रही हैं, तो अब ये कार्ड अपने आप में इतना पॉजिटिव है कि इसके लिए मैं क्या ज़्यादा बोलूँ कि आपकी जो दिल की ख्वाहिशें हैं पूरी होने वाले हैं, यानी कि आपके मैरिज के बैंड बजने वाले हैं, शादी होने वाली है, आपकी जो चीज़ें रुकी हुई हैं वो आगे जाने वाली हैं।
देखिए, जहाँ मैरिज का बात की वहाँ ये भी आ गए। अगर आप किसी के साथ इमोशनली अटैच हो, आपका दिल उनके साथ जुड़ा हुआ है, तो आप किसी चीज़ों का इंतज़ार कर रहे हो तो सेलिब्रेशन आपकी लाइफ में आने वाला है। बहुत दिन आपने परेशानी से काट लिए, अब सेलिब्रेशन तो बनता ही है। गाइस, अगर आपको फाइनेंस में लॉस हुआ है, आपके सामने वाले लोग जो प्रोजेक्ट या जॉब में थे उन्होंने आपको पीछे धकेल दिया है, आपका इस तरह से कर दिया है कि आप अब फाइनेंस में बिल्कुल ही डाउन हो, तो मैं आपको बता दूं ये आपके कर्मा क्लींज हो रहे हैं। ये कुछ आपके कर्मों का इफेक्ट था जो आपने इतना बैड समय देखा। अब आने वाला टाइम आपका बेटर होगा। divine ने आप सब लोगों के लिए बोला है कि आप किसी भी चीज़ के लिए अगर सोच रहे हो तो अब वो आपकी बनने वाली है, क्योंकि ईश्वर का आपके ऊपर हाथ है। लेकिन अपने आप को पॉजिटिव रखिए, पॉजिटिव रहिए और औरों को भी पॉजिटिव कीजिए। जब खुद लो एनर्जी में होंगे तो औरों को क्या पॉजिटिव करेंगे। आप एक समाज का हिस्सा हो तो आपको पॉजिटिव बने रहना है, अपनी चीज़ें भी सही करनी है और औरों को भी पॉजिटिव करना है। क्योंकि किसी भी रिश्ते का इंतज़ार कर रहे हो, किसी जॉब का इंतज़ार कर रहे हो, किसी कैरियर का, किसी रिलेशनशिप का, तो अब वो चीज़ें जो है जहां आपका सेपरेशन चल रहा है, अब दोबारा से वो चीज़ें शुरू होने वाली है, यानी कि नई शुरुआत होने वाली है। तो ये थी रीडिंग साईं राम जी के संदेश। अगर ये आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि मिलेंगे नेक्स्ट, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे आपके फ़ोन तक। मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए god ब्लेस you, जय माता दी और ओम साई राम।